जय जय श्री राम।
अंग्रेजी धर्म को मानने वाले लोग यहाँ पर आके उत्पात मचा रहे हैं।
भी लड़की छेड़खानी भी करते हैं यहाँ।
एक दुश्मनी लेता तो सब अंदर घुस जाते अपने, तो अब अकेला क्या करेगा बताओ।
ऐसा यहाँ पे आते हैं, गुंडागर्दी करते हैं,
पत्थरबाजी करने लगे। फिर उसके बाद में मेरे को मेरे को मारे उन लोगों।
रात में दस बजे के बाद ही चाकू वाकू लेके घूमते रहते हैं। पंडित जी को पक्का ना कोई ना कोई मार ही देता।
पुलिस तो यहाँ आती नहीं है।
पूरा मेरा सर फट गया था, टाका लगा।
जो दिख रहा था रास्ते में सबके ऊपर पत्थर फेंक रहे थे, मार रहे थे।
अपने अपने घर में घुसे रहते, दरवाजे फट से बंद कर देते।
तीन तीन दरवाजा टूटा है।
मंदिर में घुस के अंदर बाबा को मारा गया।
जो भी बाहर के धर्म हैं जो यहाँ आके उत्पात कर रहे हैं, उनको संस्कृति से कोई लेना देना है नहीं।
मंदिर में कूद गए थे, उसके बाद कलश वलश तोड़ फोड़ किए हैं।
बाहर बाहर से लड़की लोगों को ला के कोने कोने में घुसा के इन लोगों छेड़खानी करते रहते।
स्पर्श मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल, बेहतरीन कार्डियोलॉजी की सुविधा एक्सपर्ट डॉक्टर के साथ, साथ ही दे रहा है एम्बुलेंस के लिए टोल फ्री नंबर की सुविधा one eight zero zero three zero nine one six one six. Sparsh multi speciality hospital, एक एहसास अपनेपन का।
नमस्कार दर्शकों, मैं हूं प्रशांत कुशवाहा और आप देखना शुरू कर चुके हैं Tirandaj. अभी जो आप सीसीटीवी फुटेज देख रहे थे, जो वीडियो देख रहे थे, वो सीधा सीधा बता रहा है कि भिलाई दुर्ग में गुंडागर्दी, बदमाशों की और असामाजिक तत्वों की गुंडागर्दी किस हद तक बढ़ गई है। ये वीडियो है कैंप वन नेहरू चौक के सामने, ये जो दुर्गा मंदिर में अभी हम खड़े हैं, इसके जस्ट बगल में दुर्गा किराना स्टोर है, जो कि यहाँ के जो पुजारी हैं उनके रिश्तेदार के द्वारा वहाँ पे संचालित किया जाता है। मामला कैसे शुरू हुआ उस सीसीटीवी फुटेज की कहानी मैं आपको एक बार सिलसिलेवार तरीके से बता दूं।
कुछ लोग हैं जो बाहर से आते हैं, तीन चार लड़के रहते हैं, वो लोग पहले आते हैं किराना स्टोर में, वो लोग अंडा खरीदते हैं। अंडा खरीदने के बाद जैसे ही वो उसके पैसे देते हैं और अंडा टूट जाता है, टूटने के बाद वो दोबारा अंडा मांगते हैं उस दुकान वाले से, और जब दु-, दुकानदार जो रहता है वो दोबारा जब उस अंडे के पैसे मांगता है तो वो लोग गुंडागर्दी करना शुरू कर देते हैं, मारपीट करना शुरू कर देते हैं। इससे जो दुकानदार है, जो दुकान का संचालक है, वो शटर को गिराते हैं, लेकिन वो लोग शटर खोलते हैं जो बदमाश रहते हैं, और उसके बाद तोड़-फोड़ मचाना शुरू करते हैं। बगल में जो कि मैंने पहले आपको बताया सटा हुआ दुर्गा मंदिर है, और इस दुर्गा मंदिर में आते हैं, यहाँ के लोगों का कहना है कि यहाँ भी तोड़फोड़ हुई है। अब वो क्या है पूरी घटना जिन लोगों ने देखा था, इस मोहल्ले वालों के साथ हम इसी मंदिर में मौजूद हैं, पूछते हैं कि क्या हुआ था। सीसीटीवी फुटेज में आपको जिस महिला के साथ वो लोग दुर्व्यवहार करते नजर आ रहे हैं, जो लोग शटर को लात मार रहे थे बदमाश, ये आपका नाम बता दीजिए।
जंतरी जंतरी।
क्या, क्या हुआ था कल रात में?
पथरा में मारत रहिस हे नहीं ईटा में।
वो शुरू कैसे हुआ? आपको, आप कब देखे उस लड़ाई को? मतलब शुरू से एक बार बताइए मामला क्या?
सिगरेट मांग रहा था तो यहाँ यहाँ
आप, आप कहाँ की हैं? अच्छा, ये दुकान आप ही का है?
हाँ हाँ तो सिगरेट मांग रहा था तो सिगरेट दिया उसके बाद पैसा मांगा तो क्यों दूँगा करके गाली गलौज दिया और शटर बंद किया तो यहाँ से कूद के आया दो तीन बार।
मंदिर में?
हाँ मंदिर के अंदर घुस गए।
मंदिर, मंदिर के अंदर आने का कारण मैं दर्शकों को बता दूं, क्योंकि जो दुकान है वहां पे मैं चाहूंगा दिखाएं चैनल गेट के जरिए, दुकान और मंदिर जो है अंदर के दरवाजे से लि-, लिंक है, इसी वजह से वो शायद अंदर के रास्ते से घर में या दुकान में प्रवेश करना चाहते हैं।
हाँ वहाँ से कूदा फिर यहाँ आने लगा अंदर और उसके बाद बाबा जी को गाली गलौज कर रहे थे।
जो यहाँ के पुजारी हैं।
हाँ।
कलश फूटा था।
ये आप लोग इसी मोहल्ले में रहने वाले हैं?
हाँ कलश फूटा था। कलश झगड़ा हुआ था तो उनने जब कूदा तो कलश वलश तोड़ फोड़ के फेंक के भागा।
क्या हुआ था बताइएगा। वो लोग को आप लोगों ने पहले इस मोहल्ले में पहले कभी देखा है क्या?
हाँ हरदम आते रहते हैं उन लोग।
हाँ आते रहते।
हरदम हरदम यही डेरा डाल रहते हैं।
वो लोग का मान लीजिए झगड़ा मंदिर में चला, यहाँ भी आप बगल में, अ, मैं अभी एक दुकान देख पाया, हम चाहेंगे वो भी दिखाया जाए। तो वो जो दुकान था आपके, आपके साथ क्या था? शटर क्यों आप जब अंदर से बंद किए वो क्या हो रहा था? शटर खुलवाने का प्रयास कर रहे थे?
उसमें क्या हुआ, बाबा को मारने घुसे थे अंदर, तो हम लोग छुड़ाने आए थे, तो हम लोगों के ऊपर कूद के कलश वलश फेंकना स्टार्ट कर दिया। हम लोग भगे, यानी कि शटर गिराना स्टार्ट किया तो शटर में मारना और शटर ऊपर कर रहे थे।
ये आप कहाँ के हैं?
साहू किराना।
अच्छा, आप इस बगल वाले दुकान वाले हैं। तो आप लोग मतलब छुड़ाने आए थे यहाँ पे?
हाँ, छुड़ाने आए थे।
तो फिर आप लोग को दौड़ा करके उस
हाँ, पत्थर से मारना और शटर में मारना। एक
आप शटर को बंद कर दी थी, दोबारा वो लोग शटर खोले थे क्या? गाली गलौज और कुछ ऐसा भी कर रहे थे क्या?
गाली नहीं करे गो शटर ला खोलत रहिस हे।
शटर
हाँ शटर
शटर खोलने की कोशिश
खोल रहे थे।
हाँ हाँ कोशिश कर रहे थे शटर।
कर रहे थे हम लोग।
आप, आप उसी घर के, एक ही घर के हैं आप लोग? आप भी थे उस समय यहाँ पे?
हाँ, मैं भी था।
और उस में एक जन को चोट भी लगा है, एक कोई दीपक वर्मा नाम के हैं।
वो वो दिलीप
हाँ बेकरी वाला वो अभी था वहाँ गए हैं थाना थाना गए हैं वो सब जन अभी चार पाँच जन आठ नौ जन मुलाजा के लिए। तो उन लोगों थाना गए हैं उसको टाँका वाँका भी लगा है। ऐसा यहाँ पे आते हैं गुंडागर्दी करते हैं जो भी पैसा वैसा नहीं दो न, नहीं देते हैं और जबरवाली सबको छेड़खानी भी लड़की छेड़खानी भी करते हैं यहाँ पे। कि दूध बाहर बाहर से लड़की लोगों को ला के कोने कोने में घुसा के इन लोगों छेड़खानी करते रहते हैं।
वो लोग यहाँ से, आप लोग जानते हो क्या वो लोग कहाँ के रहने वाले हैं?
वो लड़का लोगन का हम लोगन घर नहीं देखे हैं लेकिन उन लोगों यहीं तहीं घूमते रहते हैं। रात को हाँ बारह बजे एक बजे तक घूमते रहते हैं।
यही यही इस मोहल्ले के नहीं है वो लोग?
इस मोहल्ले के नहीं है लड़के लोगों ये मोहल्ले के रहते तो हम लोगों क्या उसको छोड़ते हैं?
नहीं यहाँ मोहल्ले के नहीं है। इधर के नहीं है भैया ये एक बार छोड़ के दो बार तीन बार हो चुका है।
हैं? हम लोगों ने एक बार नहीं कई बार हो चुका है।
एक बार होकर दो बार तीन बार चुका है।
अच्छा, ऐसी घटना पहले भी हो चुकी है।
हाँ हाँ पहले भी दो तीन बार हुआ।
क्या हुआ था पहले?
पहले कुछ नहीं ऐसे ही झगड़ा करत रही से झगड़ा करते वो जा चले जाते थे मारपीट करके।
अच्छा, तो वो लोग जब आते हैं दो या चार की संख्या में रहते हैं, वो लोग आप कह रहे हैं आपके मोहल्ले के नहीं हैं, और वो लोग यहाँ आते हैं झगड़ा करके चले जाते हैं, तो आप लोग कभी रोकने का प्रयास नहीं किए?
हम लोगों भी एक
सब एक बोलता है तो एक अंदर घुसता है और एक दुश्मनी लेता तो सब अंदर घुस जाते अपने तो अब अकेला क्या करेगा बताओ।
अब क्या रोकने का प्रयास करें? एक जन बोल रहा है एक दूसरे को मेरे को क्या करने का है? वो बोल रहा है मेरे को क्या करने का है? अब जब मंदिर के अंदर हुआ तो सब झुंड हुए हैं, हैं?
मंदिर में मंदिर में तोड़
मंदिर में ऐसा घटना हुआ तो तोड़ फोड़ हुआ तो है बाबा भी बेचारा अकेला रहता है एक दूसरे आए इन लोगों को भी मार दिए दुकान वाले को तो सब एक अंडा झूठ होके फिर वहाँ पे गए थाना में।
मैं हम पहले तो थाना प्रभारी मैडम आई थी। मैडम बोली कि बहुत ही कड़ी कार्रवाई करेंगे। और मैं बताना चाहूँगा कि लड़के लोग रात में दस बजे के बाद ही चाकू वाकू लेके घूमते रहते हैं। अगर पंडित जी को कोई नहीं देखता तो पंडित जी को पक्का ना कोई ना कोई मार ही देता। यहाँ के लोग देखे, रोकाए, बचाए, पर अभी तक तो कोई कार्रवाई नहीं हुई है। तो दो तीन लड़के लोग पकड़ाए हैं। जैसे ही एक लड़का और बचा हुआ है शायद पकड़ाने में, जैसे ही वो पकड़ाएगा तो शायद आगे कार्रवाई होगी। और इस एरिया का जो जिला अध्यक्ष है अवतार सिंह गिल, हिंदू रक्षा सेवा संघ के, वो रात को बीती रात एक बजे से लेकर ढाई बजे तक थाने में ही थे।
पुलिस तो यहाँ आती नहीं है और जैसे हर हमेशा आके बैठे रहते हैं इस चौराहे में उस चौराहे में झुंड बना के बैठे रहते हैं।
क्या कार्रवाई की मांग करना चाह रहे हैं आप लोग?
क्या कार्रवाई के मांग करेंगे? यहाँ हुल्लड़बाजी लड़के लोगों को आना नहीं देना चाहते हम लोगों बस सहयोग चाहिए हम लोगों को।
यहाँ पूरा बंद करो।
जब जब एक दूसरे सब
मेरे को भी ऐसे मार के चले गए थे।
कब कब मारे थे आपको?
लोग हाँ।
अभी अब अगले अभी नवरात में ठंडी में पूरा मेरा सर उर फट गया था और टाका लगा।
अभी हाँ इसका मोबाइल चोरी हो गया दुकान से मार के चले गए थे।
मैं तो रिपोर्ट की कुछ नहीं कार्रवाई हुआ।
तो फिर ये तो रिपोर्ट करने गई थी।
वही लड़के थे?
नहीं वो नहीं था दूसरा ही थे।
दूसरे ही थे।
दूसरा ही कोई था वो तो मिला ही नहीं।
हाँ।
एक दिन मोबाइल चोरी करके भाग गया दुकान से।
हाँ वो पत्थर फेंके ना लड़के लोग तो चोट लग गया था मेरे को भी हाथ।
चोट लगा आपको? चोट लगा? क्या कैसे घटना, वो लोग अचानक से पत्थरबाजी आप लोग के ऊपर शुरू कर दिए थे क्या?
हाँ वो जा रहे थे इधर से मारते हुए, फिर वहाँ तक गए और मतलब जो दिख रहा था रास्ते में सबके ऊपर पत्थर फेंक रहे थे, मार रहे थे उनको।
मतलब उनका कोई एक ऐसा नहीं था कि किसी एक को टारगेट नहीं, जो रास्ते में दिख रहा था उसको।
सभी को जो सा, जो सामने दिख रहा था उनके ऊपर पत्थर फेंक के मारते।
आपको बता दें जो लड़के आए थे उनमें दो लड़के नाबालिग हैं और वो आदतन बदमाश हैं, बदमाशी उनका जो फितरत में है ऐसा कह, कहा जा सकता है, क्योंकि वो लोग पहले भी कई बार जेल जा चुके हैं, पहले भी उनके ऊपर आपराधिक मुकदमे दर्ज हो चुके हैं। क्या मांग करेंगे, क्योंकि आपके ही किराने स्टोर से ही वो झगड़ा शुरू हुआ था, और क्या कार्रवाई की मांग करना चाहते हैं आप?
बहुत से बहुत कड़ी सजा मिलना चाहिए उसको।
कोई जब वो मारपीट हो जाता है, जब ये हो जाता है, सब डरते, अपने अपने घर में घुसे रहते, दरवाजे फट से बंद कर देते, अंदर घुसे रहते। उनको अपन को डर लगता है कि अपन को मारेंगे करके, तो अपन सामने खड़े नहीं रह सकेंगे।
पीछे ताला टूट गया है हाँ घर में कोई नहीं है। हाँ पटेल है करके इनके था गाँव चली गई है उसका ताला तोड़ दिए हैं। तीन तीन दरवाज़ा टूटा है। और नाम नहीं लूँगी मैं नहीं देखी मैं देखी।
और ना वो किलो बाट का उसको कच्चार दिया उस इनके पापा बच गए थोड़ा सा।
अच्छा, वो जो किर...
हाँ वज़न तौलने का आता है ना वो उसको फेंक दिया उसके ऊपर तो बच गए।
जैसा कि आप देख पाएंगे, झगड़ा भले ही किराना स्टोर से शुरू हुआ हो, लेकिन वो बात मंदिर तक पहुंची और वो जो असामाजिक तत्व थे, वो जो बदमाश थे, वो मोहल्ले में जो भी उनको सामने दिखा उसके ऊपर वो लोग हमला करते गए, चाहे वो पत्थर फेंक करके हो, मंदिर का कलश तोड़ करके हो। और इससे जो मोहल्ले वासी हैं वो काफ़ी ज़्यादा नाराज़ हैं। इनको उम्मीद है कि इस बार उनके ऊपर कड़ी कार्रवाई की जाएगी। हालांकि पहले भी वो लोग ऐसी घटना को अंजाम इस मोहल्ले में दे चुके हैं, कई आपराधिक घटनाओं को अंजाम दे चुके हैं, लेकिन उनके ऊपर कोई ठोस कार्रवाई, कोई कड़ी कार्रवाई अब तक नहीं की गई है। इस बार मोहल्ले वालों को उम्मीद है कि इस बार शायद इतनी, जब मंदिर में कलश टूट गया है तो अब शायद इस बार कड़ी कार्रवाई हो सकती है।
और कल रात की एक घटना है, तीन यु, तीन से चार युवक थे जो एक्शन कमेटी के थे और उसमें से एक लड़का जो है नाबालिग है और वो जो नाबालिग है वो आए दिन उसका काम है विरोध करना, यानी अब उपद्रव करना। और वहाँ बाजू में दुकान है, दुकान में सामान लिए और सामा वो दुकान वाला पैसा मांगा तो पैसा नहीं था इनका, तो वो तोड़ फोड़ चालू कर दी। दुकान वाला शटर बंद किया तो शटर को उठा उठा के गाली गलौज और तोड़ फोड़ कर रहे थे। उसके बाद शटर बंद करके वो अंदर गया तो मंदिर में घुस के अंदर बाबा को मारा गया। फिर एक भाई हमारे दीपक भाई, वो उनको पता चला, वो आए बचाने, उनको भी मारा गया। ईटा ईटा फेंक फेंक के मारा जा रहा था। कई लेडीज लोगों को लगा है, कई जेंट्स लोगों को लगा है। और ये सौ मीटर डेढ़ सौ मीटर के दायरे में पूरा ईटा पड़ा था। मेरे पास साढ़े ग्यारह बजे, वही ग्यारह सवा ग्यारह बजे फ़ोन आया, तो हम लोग, हमारी टीम हिंदू रक्षा की टीम और हम अपने सब भाई वहाँ पे पहुँचे और हम शासन प्रशासन से मांग करें कड़ी से कड़ी कार्रवाई हो उन पे, क्योंकि वो हर बार आज से इसके पहले भी विगत कुछ दिनों से पाँच से छः बार वो अंदर जा चुका है, लेकिन वो नाबालिग होने के कारण वो छूट जा रहा है। हम प्रशासन से यही मांग कर रहे हैं कि कड़ी से कड़ी कार्रवाई हो इन पे। नाम अवतार सिंह गिल, हिंदू रक्षा सेवा संघ जिला अध्यक्ष।
कि जब से कांग्रेस की सरकार छत्तीसगढ़ में आई है तब से पुलिस एकदम दबावपूर्ण काम कर रही है। यहाँ पर पुलिस खुल के कुछ भी काम नहीं कर पा रही है। आपसी सद्भाव खत्म हो चुका है। कवर्धा के दंगे से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि 15 साल में भारतीय जनता पार्टी की सरकार रही और कभी भी दंगे नहीं हुए या किसी प्रकार का ऐसा कोई विवाद नहीं हुआ। अभी देखा जा रहा है कि कहीं हिंदुओं को मार दिया जा रहा है, कहीं मंदिर तोड़ दिया जा रहा है, कहीं गाय के साथ अनाचार किया जा रहा है। इस प्रकार की ढेर सारी घटनाएँ जब कांग्रेस के शासन में हो रही है और पुलिस दबावपूर्ण काम कर रही है तो कहीं ना कहीं छत्तीसगढ़ की जनता के लिए दुर्भाग्यपूर्ण है। और मैं ऐसा मानता हूँ कि छत्तीसगढ़ की जनता को इस बार अपना दम दिखाना होगा और वापस वही सुशासन राम राज्य लाना होगा और भारतीय जनता पार्टी को जिताना होगा। लेकिन आज का जो विषय है जिसमें कुछ अंग्रेजी धर्म को मानने वाले लोग यहाँ पर आके उत्पात मचा रहे हैं और मंदिरों के अंदर कलश को तोड़ दे रहे हैं, मंदिरों में बाबा लोगों को मार रहे हैं, तो ये वो
अंग्रेजी धर्म कौन?
अंग्रेजी धर्म आप जानते हैं भाई, ये तो दूसरे ही धर्म है। भारत का धर्म तो केवल हिंदुत्व है, सनातन है। भारत में पहले, इससे पहले कोई धर्म था ही नहीं, सिर्फ सनातन था। अब जो भी आए हैं, जो भी बाहर के धर्म हैं, जो यहाँ आके उत्पात कर रहे हैं, उनको संस्कृति से कोई लेना देना है नहीं और वो तोड़ने में लगे हैं। तो मंदिर तोड़ रहे हैं, कहीं हनुमान जी की मूर्ति तोड़ रहे हैं, तो कहीं बाबा लोग को मार रहे हैं, कहीं कलश तोड़ रहे हैं। ये सब इन लोगों का काम रहा है शुरू से आज तक और आगे भी इन लोग यही करेंगे। लेकिन अब समय आ गया है कि हिंदू जागे, खड़ा हो और इसका प्रतिकार करे, जिसके लिए आज देखिए हम लोग सब जमा है। लेकिन अब मेरा कहना यही है कि अब समय आ गया जागने का, अब सबको जागना होगा और आगे बढ़ना होगा।
मैं घर में था तो मेरे पास फ़ोन आया कि मंदिर में तोड़फोड़ कर रहे हैं और बाबा जी को गाली गलौज कर रहे हैं इस टाइप से। तो मैं वही उसके बचाव के लिए आया था। बचाव के लिए आया, देखा उन लोग पत्थरबाजी कर रहे थे, जो लड़के लोग थे एक्शन कमेटी एक्शन कमेटी के, एक्शन कमेटी के थे।
कौन लड़के थे, पहचानते हैं क्या आप?
नाम से उस समय नहीं जानता था, फिर आने के बाद में यहाँ नाम पता चला उन लोग का। तो नाम तो मैं अभी भूल गया हूँ, है ना, क्योंकि पहले उन लोग से कभी मेरे को वास्ता था ही नहीं।
अच्छा, कौन कौन थे एक बार बता दीजिए। ठीक।
तो उसके बाद में क्या है, वहाँ से आया मैं तो छुड़ाने की कोशिश किया तो उन लोग क्या है पत्थरबाजी करने लगे। फिर उसके बाद में मेरे को मेरे को मारे उन लोग।
अच्छा, तो आ, वो कितने लड़के होंगे?
जी। उन लोग चार पांच लड़के होंगे मेरे ख्याल से, क्योंकि मैं गिर गया था नीचे तो मेरे को उतना वो नहीं हो पाया। मंदिर में इन लोगों की ज़बरदस्ती कूद गए थे, गेट बंद था, मंदिर में कूद गए थे। उसके बाद कलश वलश तोड़ वोड़ फोड़ किए हैं और उसके बाद में फिर महाराज जी उनको रोकने की कोशिश की तो उनके साथ में गाली गलौज ये सब किए हैं। तो उसी कारण से मैं भी गया था, मैं भी वहाँ पे देखने के लिए गया था क्या हो रहा है करके। तो बीच बचाव में मैं भी गया तो मेरे को भी मारे उन लोग। सर जी इन लोगों का तो हौसला बढ़ रहा है, अगर अभी कार्रवाई ढंग से नहीं हुआ तो कल के डेट में फिर ऐसे ही होगा। आज मंदिर के अंदर घुसे हैं, कल मूर्तियाँ खंडित करेंगे, जो भी करेंगे उन लोग।
आज दो चार लोगों को चोट लगी है, बाद में सब मोहल्ले को मारेंगे उन लोग। तो उन लोग के ऊपर कड़ी कार्रवाई होना चाहिए।
बीती रात जिस मंदिर में तोड़फोड़ की गई, आइए उनके उस मंदिर के पुजारी से बात करते हैं और समझते हैं कि पूरा मामला था क्या।
वहाँ पर लड़ाई झगड़ा दुकान खुला था। सामान मंगा सामान मंगा तो पैसा मांगा सामान वाले। फिर उसके बाद मार पीट तोड़ फोड़ मा, मारना पीटना शुरू।
तो वो आप लोग, आप कहाँ पे थे उस समय जब लड़ाई हो रहा था?
वो अंदर में था।
और आपके कोई भतीजा है वो मंदिर के बगल में दुकान संचालित करते हैं, तो अ, वो क्या सामान खरीदने आए थे आपके दुकान पे?
हाँ हाँ। वो सिगरेट अंडा फंडा मांग रहे थे।
अच्छा, और उस, उसके बाद जब झगड़ा हुआ तो बाकी मोहल्ले के लोग आ गए, तब भी वो लोग वहां से गए थे या नहीं गए थे वहां से?
नहीं गया था बाद में गया बाद में आया सारा।
कि, कि क्या क्या तोड़फोड़ हुआ मंदिर में?
वही सामान दूँगा दुकान को इधर उधर करने लगा।
जय जय श्री राम, जय जय श्री राम, जय जय श्री राम।
वो एक हमारे यहाँ कैंप वन में प्रगति नगर इलाका है, वहाँ पे कुछ लड़के हैं, वो वहाँ जाके अंडा वंडा खरीदने के लिए दुकान में खड़े थे। उस बात पर से कुछ विवाद हुआ दुकानदार के साथ, तो बगल में ही मंदिर है, मंदिर के पंडित जी ने उन्हें मनाने की, बदमाशी न करने के लिए बोला तो उनसे उन्होंने गाली गुप्तार किया और थोड़ा वहाँ के लोग बाहर आ गए तो उनसे भी मारपीट गाली गुप्तार करने के लिए आमदा हो गए। उस पर हमने तुरंत एफ आई आर लिया, सबके मुलाजा कराए गए हैं और जो जिनके नाम से एफ आई आर हुआ है उन सबको हमने हिरासत में ले लिया।
Sudhir x-ray and diagnostic, तकनीक नई भरोसा पुराना। Advance MRI, multi slice CT scan, digital X-ray, 5D and 4D colour ultra sonography. Sudhir x-ray and diagnostic.